हाय एवरीवन, अब हम लोग बात करने वाले हैं कि React Native के अंदर Class Components कैसे बना सकते हैं और उनको कैसे यूज कर सकते हैं। वैसे तो React Native and React JS दोनों के अंदर ही आजकल हम लोग फंक्शनल Component यूज करते हैं, बट स्टिल आपको Class Components के बारे में पता होना चाहिए। ऐसा क्यों? अब मान लो ऑफिस के अंदर कोई ऐसा प्रोजेक्ट आता है जो छः सात साल पहले किसी और कंपनी ने, किसी और डेवलपर ने उसके ऊपर काम करा था, अब उसके ऊपर आपको काम करना है और उसके अंदर React Native का काफी पुराना वर्जन यूज हो रखा है, Class Components यूज हो रखे हैं, तो आप कैसे डील करोगे? Because कोई जरूरी नहीं है जब भी आप React Native पे काम करोगे आपको स्टार्टिंग से बोला जाए कि आपको जस्ट एप्लीकेशन बनानी है, आपको बनी बनाई एप्लीकेशन के अंदर भी काम करना पड़ सकता है। और अगर वहां पे Class Component हुए तो उनको डील करने के लिए आपको Class Components के बारे में थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। ऑलराइट, सो हम लोग इस सीरीज के अंदर दो video बनाएंगे Class Components के ऊपर। एक तो आपको दिख रही है सामने, इसके जस्ट बाद एक और आएगी जिसके अंदर हम लोग स्टेट्स एंड प्रोप्स वगैरह को कैसे हैंडल कर सकते हैं Class Components में, वो समझेंगे। इस video में क्या करने वाले मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले एक सिंपल सा Class Component बनाएंगे, उसके अंदर कुछ कंपोनेंट्स ऐड करेंगे, जैसे टेक्स्ट हो गया, बटन हो गया, इनपुट बॉक्स हो गया, ये सारी चीजें। उसके बाद में हम लोग एक खुद का Class Component एक और बनाएंगे और उसको भी यूज करके देखेंगे कि क्लास एक Class Component को दूसरे Class Component में कैसे यूज कर सकते हैं। इसमें कुछ ज्यादा फर्क नहीं है, सेम ही है, बट स्टिल मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद में इवेंट्स वगैरह कैसे फायर कर सकते हैं, फंक्शंस वगैरह कैसे कॉल कर सकते हैं Class Component के अंदर, ये भी डिस्कस करेंगे। और लास्ट में कुछ इंटरव्यू क्वेश्चन भी डिस्कस कर लेंगे। ऑलराइट, सो हाँ, ये हमारा एमुलेटर है जहाँ पे हमें आउटपुट दिखेगा और ये हमारा वी एस कोड है। सो, आप यहाँ पे देख सकते हो ऐप डॉट जी एस के अंदर मैं काम कर रहा हूँ, बट मैं इस एरिया को फिर से हटा रहा हूँ ताकि मेरे पास थोड़ा सा स्पेस रहे यहाँ पे कुछ काम करने के लिए। सबसे आते ही सबसे पहले मैं ये वाला कोड हटा दूंगा because ये हमारा एक फंक्शनल Component है, हमें पता है। सो, मैं Class Component बनाने के लिए यहाँ पे लिखूंगा क्लास। अगर आपने किसी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के ऊपर काम करा है ना, तो आपको बस देखते ही समझ में आ जाएगा क्या लिखा हुआ है। और अगर आपने नहीं काम करा किसी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के ऊपर, जैसे कि जावा हो गई या फिर सी प्लस प्लस हो गई, तो don't worry, आपको वैसे भी समझ में आ जाएगा। एक क्लास लेंगे, उसके बाद उस क्लास का नाम लेंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे नाम रखता हूँ ऐप, इस तरीके से इसको बनाएंगे। और यहाँ पे ना उसको एक्सटेंड करना पड़ेगा आपको, दिस दैट मीन्स इसमें कुछ इनहेरिट करना पड़ेगा रिएक्ट डॉट Component, या फिर डायरेक्टली आप यहाँ से इंपोर्ट कर लो पहले Component को और यहाँ पे लिख लो रिएक्ट डॉट Component. तो हम लोगों ने क्या करा, जो हमारा ऐप Component था इसको इनहेरिट कर लिया Component से। ये जरूरी होता है Class Component के अंदर, फंक्शनल Component में हम लोग इनहेरिटेंस वगैरह यूज नहीं करते। ऑल राइट, अब हम लोग यहाँ पे सिंपली क्या यूज करने वाले हैं, रेंडर। रेंडर एक Function होता है जिसके अंदर हम एक, एक रिटर्न करेंगे हमारा एच टी एम एल, ठीक है। डायरेक्टली हम लोग रिटर्न नहीं करते बिकॉज क्लास के अंदर आपको कोई Function चाहिए होता है रिटर्न करने के लिए। Function के अंदर आपको कुछ भी डायरेक्टली रिटर्न करना होता है तो कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे एक रेंडर Function बनाया, इसके अंदर मैं रिटर्न स्टेटमेंट लिखूंगा कि भाई ये Function कुछ ना कुछ रिटर्न करेगा, ठीक है। यहाँ पे लिख दिया। अब इसके अंदर आपको जो भी ठीक लगे वो लिख सकते हो। मैं यहाँ पे व्यू लेता हूँ, ये मैंने व्यू ले लिया, इसके अंदर मैंने एक टेक्स्ट लिया और इसको बंद करा और यहाँ पे लिख दिया क्लास Component, और चाहो तो इसका थोड़ा बहुत स्टाइल दे सकते हो। स्टाइल बिल्कुल सेम है, आप चाहे इनलाइन यूज़ करो या फिर एक्सटर्नल यूज़ करो, जैसा मर्जी यूज़ करो। Font size thirty, colour red, save करूंगा इसको एंड लेट्स सी क्या हमें मिलता है। परफेक्ट, हमें यहाँ पे Class Component दिखता हुआ मिल गया, बढ़िया। अब इसके अंदर मान लो आपको कुछ और एलिमेंट्स यूज कर रहे हैं, जैसे हम लोग बटन्स वगैरह यूज कर रहे हैं, तो वो बिल्कुल सेम है जैसे आप पहले करते थे। मैं जस्ट यहाँ पे एक बटन यूज करूंगा और यहाँ पे कुछ टाइटल देना चाहो तो उसको दे सकते हो, जैसे मैं यहाँ पे टाइटल देता हूँ प्रेस मी और समथिंग। उसके बाद में लेट से आप यहाँ पे एक टेक्स्ट इनपुट लेना चाहते हो तो वो भी आप ले सकते हो। इस तरीके से इसमें कुछ लिखना चाहो, जैसे कि place holder enter your name, ये लिखेंगे। सो स्टिल परफेक्टली काम कर रहे हैं। यहाँ पे आपको कीवर्ड वगैरह दिख जाएंगे और यहाँ पे जो टाइप करना चाहो वो टाइप कर सकते हो। परफेक्ट। सो ये जो अंदर वाला पार्ट है वो बिल्कुल सेम रहेगा, बस थोड़ा सा डिक्लेयर करने का तरीका अलग है Class Component फंक्शनल Component को। अब नेक्स्ट चीज, अगर हमारे पास एक खुद का Component होगा Class Component, उसको कैसे यूज करेंगे? उसको बनाने के लिए मैं क्या करता हूँ ना, सबसे पहले तो एक और Component बनाता हूँ हमारे कंपोनेंट्स वाले फोल्डर के अंदर। इसका मैं यहाँ पे नाम रख लेता हूँ स्टूडेंट डॉट जेएस। आपका जो मन करे वो नाम रख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं इसको कॉपी करूंगा, यहाँ पे पेस्ट करूंगा ताकि मेरा थोड़ा सा टाइम सेव हो जाए। मैं टाइम सेव करने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे इसका नेम चेंज करूंगा और यहाँ पे स्टूडेंट को एक्सपोर्ट कर दूंगा। परफेक्ट। ये करने के बाद में आप यहाँ पे कुछ और लिखो मत लिखो, बट एटलीस्ट एक टेक्स्ट ले लो और यहाँ पे लिख दो स्टाइल, इसके अंदर आप ले सकते हो font size thirty and colour green, और यहाँ पे लिख दो स्टूडेंट Component. अब इसको हम लोग यूज कैसे करेंगे, बना तो हम लोगों ने लिया, यूज करना बहुत ईजी है। जस्ट यहाँ पे आओ और इसको टाइप करना। चाहो तो आप ऊपर से इंपोर्ट कर सकते हो, जैसे हम लोगों ने लास्ट वाले पार्ट के अंदर करा था, import student from component. Even अगर आप डायरेक्टली लिखते हो यहाँ पे स्टूडेंट तो विजुअल स्टूडियो कोड थोड़ा इंटेलिजेंट होता है, ये अपने आप इंपोर्ट कर देते हैं, जैसे यहाँ से इंपोर्ट हो गया। अदरवाइज ये वाली लाइन खुद लिखोगे तो भी चलेगा। सेव करेंगे and here we go, student component भी हमारे पास आ गया। अब लास्ट चीज, मान लो कि एक बटन के ऊपर आप एक Function कॉल करना चाहते हो। मैं अभी के लिए इस पार्ट में स्टेट वगैरह की बात नहीं करूंगा, वो मैं आपको नेक्स्ट वाले पार्ट में बताऊंगा, बट अभी के लिए मान लो आपके पास एक Function है, ठीक है। मैं Function बनाता हूँ यहाँ पे। आ, अच्छा, एक तो आप यहाँ पे कॉन्स्ट लेट वगैरह यूज नहीं कर सकते क्लास के अंदर, ये चीज़ ध्यान रख लेना, ठीक है। सो मैं यहाँ पे एक डायरेक्टली Function बनाता हूँ जिसका मैं नाम रख देता हूँ फ्रूट, रख दे फ्रूट रख दे, कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ पे मैं करता हूँ कंसोल डॉट वन और यहाँ पे लगा देता हूँ एप्पल, ये एप्पल को प्रिंट करेगा, कर देगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस यहाँ पे इसको कॉल करना पड़ेगा। यहाँ पे लिखो ऑन प्रेस, ऑन प्रेस के ऊपर सिंपली लिख दो यहाँ पे दिस डॉट फ्रूट, जैसे हम लोग डायरेक्टली फंक्शन का नाम लिखते थे ना फंक्शनल Component के अंदर, यहाँ पे आपको दिस लगाना पड़ेगा अगर वो फंक्शन आपका इस Component से बिलोंग करता है तो, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्लिक करने की कोशिश करता हूँ और जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक करा, यहाँ पे आप देख सकते हो एप्पल आ गया, राइट। सो इस तरीके से हम लोग इवेंट बना सकते हैं। इंटरव्यू क्वेश्चन के लिए पहली चीज तो ये पूछ सकते हैं कि हम लोग फंक्शनल Component यूज करते हैं, Class Component. आप बोल सकते हो Class Component भी यूज कर लो, बट आजकल फंक्शनल Component रिकमेंडेड है रिएक्ट और React Native दोनों की ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन के अंदर। ऑल राइट, उसके बाद में डिफरेंस पूछ सकते हैं Class Component और फंक्शनल Component में। ये क्वेश्चन मैं आपको इसका आंसर नहीं बताऊंगा, इसके लिए वैसे तो मैं एक अलग से video बनाऊंगा कभी, बट इसका आंसर मुझे आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ कि फंक्शनल Component और Class Component में क्या डिफरेंस होता है। थोड़ा गूगल करो, कुछ सीखो कि कैसे हम लोग सर्च करके सीख सकते हैं, वो आपके लिए बेटर रहेगा। थर्ड चीज, एक फंक्शन को कैसे कॉल कर सकते हैं, ये आप देख सकते हो, जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पे लगा दिया। उसके बाद में रेंडर फंक्शन क्या होता है ये पूछ सकते हैं, तो आप बोल सकते हो Class Component में यूज होता है। जो भी हम लोग हमारा यूआई वाला पार्ट लिखते हैं वो रेंडर फंक्शन के अंदर रिटर्न करवाते हैं ताकि हम लोग देख पाएं। और ऐसा क्यों? बिकॉज क्लास के अंदर हम लोग डायरेक्टली कुछ भी रिटर्न नहीं कर सकते, बिकॉज क्लास कभी रिटर्न करने के लिए नहीं बनी होती, राइट। फंक्शन के अंदर हम लोग कुछ रिटर्न कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बट क्लास के अंदर हम लोग कुछ रिटर्न नहीं कर सकते। तो इसीलिए क्या करा, रिएक्ट जेएस ने एक रेंडर नाम से फंक्शन बना दिया और उसके अंदर जो रिटर्न करेंगे वही हमें उस क्लास की आउटपुट दिखेगी। All right, so thank you so much for watching this video. और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप video को सब्सक्राइब करो, video को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक दो, और ये मेरा पेटीएम डोनेशन नंबर है। Thank you guys, thank you so much.